साइद आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि अब थोड़ा चांद लाइट हो चुका है वेलो गाइज अस्सलाम अलेकुम वेलकम तू माई न्यू लोग तो आज का अब लोग करते हैं शुरू गाइज बरसाद बंद होने का नाम भी नहीं ले रही है कल रात से कंटीनियू बारिस फिर से शुरू हो गई थी तूफान था वो रात को चला गया था मगर अभी भी थंडी थंडी हवा लग रही है पूरा माउल ठंडग से फेल गया मगर बरसाद भी बहुत तेज है रात को बहुत तेज चुई अभी भी बारिस चाल हुए भाई ने अपने गाड़ी भार खड़ी कर दिये ताकि कोई नुकसान ना हो पेड गिरने के चांसे हैं अभी भी तेज तेज हवा लग रही है आप देख सकते हो तो फिलाल में अंदर सौया हुआ था तो बार देखा तो बसा चलू थी तो मैंने सुझा आपको अपडेट देता चलो तूफान तो चला गया वारिस बाग्या आप देख सकते हो भी तो साथ में वारिस तो गाइस फिला सेन यूँ है की बरसाद बंद होने का नाम भी नहीं ले रही है कल रात से जैसे वारिस शुरू ही थी वेसे वेसे चल रही है कोई फरक नहीं आया एकदम वही सेम स्पीड में चल रही है साथ में हवा भी लग रही है आप देख सकते हो पूरा गाउं पानी पानी हो चुका है फर्स टाइम देखा है गाउं में इतना पानी इक्टा हुआ है साथ में हवा भी तेज तेज लग रही है आप बसा देख सकते हो बहुत ही तेज बरसात है अल्ला रह्म करें बहुत तेजी वारिस है कोई इनसान जानवर घर से बार नहीं निकर लें बस बेटे हैं घर के अंदर लाइट भी नहीं है कुछ बिजली खंबे गिर के थे तारें तूट गई थी तो बहुत दिक्कत वाली बात है यह रहे सामने मस्चिद आप देख सकते हो कितनी तेज बारिस है गाँ पूरा पानी से भर चुका है तो दो पेर के बजने वाले हैं तीन मगर बरसात का सिलसला अभी भी जारी है साथ में तूफान था भाई के घर पर जो पेर था नेम के कुछ सुनकी डालियां गिर चुकी है कुछ इस साइड भी गिर चुकी है बर्च से कारण पूरे गाउं में लबा लब हर जगा पानी बर चुका है हर जगा पानी एक्टा हो चुका है हर गली से गुजरना मुस्किल हो गया है इतना पानी बर चुका है तो मैं अभी जा रहा हूँ मस्चिद में जोहर की नमाज अदा करने आप देख सकते हो गाउं का नजारा चार तरफ पानी पानी हमने अमारे जिंदे की में पहली बार इतनी बारिश देखी जो तीन दिन से लगा तर चल रही है हर जगा पानी एक्टा उपड़ा है मस्चिद के अंदर भी पान एक्टा हो चुका है है कि सुबे दो बारिस हुई है हर जगा पानी बानी तो गाइस फिलाल आए थे घर से नीचे जो हमारा मेहमानों के लिए बनाए हुआ है जो होल यहां बैठते हैं यहां पर यहां पर सब बाई लोग बैठे थे अब थोड़ी बारिस कम हो चुकी है यहां पर सेलफी फोटो से निकाले जा रहे हैं मैं मुरिज के लिए कुछ बाई लोग यहां बैठे हैं कुछ यहां पर सने बना रहे है अब जाके बरशाद काफी घंटों के बाद जाके बंद हुई है नहीं तो पूरा दिन कंटीन्यू बारिस चली तो गाउं में पूरा पानी भर चुका है मगर हमारे जो रेत के कारण सारा पानी जमी ने सोख लिया है तो गाइस फाइनली तीन दिनों के बाद धूप निकल चुकी है बरसाद कल साम तक थी फिर बरसाद भी बंद हो गई है कपड़े तीन चार दिनों से खूब इक्ता होगे तो आज दूप में सब सुखा दिये हैं हम सब भाई लोग बैठे थे आज पेड़ की च्छाओं में तीन दिन तो बरसा थी रोम से बाहर भी नहीं निकल ले थे अगर आज बाहर निकले हैं जेस्ट तो फिला आज मैं जा रहा हूं घर पर खाना खाने बाई लोग यहां बैठे हैं वापिस खा सब्सक्राइब तो फिलाल जाते हैं घर पर और खाना खाते हैं तो फिलाल सीन यूँ है कि हम जा रहे हैं हमारे कुए पर घर पर लाइट नहीं तीन चार दिनों से जो तूफान था उसका रण जो बिजली के खंबे थे वो गिर गए थे तो लाइट नहीं आ रही थी तो कुए पर फॉन बीस हिच्चों होने वाले हैं कुछ थोड़ी 15-20 परसंट रहे हैं 15-20 परसंट फॉन रहा है तो वह चार दिन लगाने जा रहे हैं हम तीन चार भाई लोग हैं वहां पर जो पावर राउस होता है जो कुए को उपर उसमें सिंगल पीस लाइट आती है सिंग तो जा रहे हैं कुए पर जुगाड कुछ लगाया है सिंगल पीस में वायर जोड़कर भाई ने कुछ तरीका निकाला है तो वहीं जा रहे हैं थोड़ा बहुत फॉन चार्जिंग करें कॉल करने में असानी हो वेसे भी दिक्कत आ रही है कि दो बस कुछी तहरें पहुचने वाले हैं गहां में जो भी इन्वेटर थे सब डाउन हो चुके हैं लाइट के बिना हाल खराब है पानी के मोटर भी ने चल दी तो नाने के लिए भी कुए पर आना पड़ता है तो बस कुछी तेरें पहुचने वाले हैं साथ में वायर यह बॉर्ड ले लिया है तो गाइस फिलाज जुगार चालू है पाई कनेक्शन कर रहे हैं एक साइड बॉर्ड के अंदर लगा हैं दूसरा साइड लाइट के अंदर फिट करेंगे कि बीस वल्टेज की लाइट है सम्थिंग तो बस कनेक्शन और फिर लगाते हैं मबल चार्जिंग पर पूरे दिन से फॉन से चबता पूरा दिन बिना फॉन के चलाया हमें पता है कैसे दिन गुजरा है हमारा बिना फॉन के तो अब जुगार किया जा रहा है बस यही दू अब हो चुके हैं मॉबाइल चार्जिंग शुरू हो चुके हैं आप देख सकते हो पाया बुच है रहे खुसी एक अलगी लेवल पर है तो बाहर वेट कर रहे हैं अंदर गर्मी है तो यहां पर वेट करेंगे पचास साट पर सब्सक्राइब फिर जाते हैं घर पर मेरा भी सब्सक्राइब हो चुके हैं अब जा रहे हैं घर पर हमारा जुकर काम आ गया जो सिंगल पीस पर फॉन चार्जिंग आइडिया था वह कामयाब के साथ कामयाब हो गया तो फाइनलि अब जा रहे हैं वाफिस घर पर आप यह नीदぎ रात के बजने वाले हैं 12 तो आप जाते हैं घर पर अब जाएंगे अब घर जाके सीधा ही सो जाएंगे और तो कोई नहीं फॉन अब कल चलाएंगे क्योंकि आप भी चलाएंगे तो फिर से डाउन हो जाएगा मोबाइल कल तो वैसे भी का लाइट आ जाएगी देखते हैं नहीं आए तो वापीस आ जाएंगे यहां पर फिर लगा लेंगे पहुंचा जाएंगे अब हमारे पास जो गड़ पड़ा है इस चीज का तो अभी जाते हैं घर पर और आराम करते हैं आज पूरे दिन लाइट की भागा द हिलना है तो वहीं जा रहे हैं सामने रहे गाड़ी कुछ बाइट लोगा चुके हैं कुछ चब्याना बाकी हैं तो जाते हैं और किर्केट खेल के आते हैं वैसे भी जातर बहुर हो रहा है थे तो आप सबी को माहे जलहिज का चांद बारको इंशालला अब दस दिन अबाद इदल अजा की नमादा की जाएगी तो आज ती जिलकाद मेने की लास तारीक तो जलहिज का चांद नजर आ चुका है तो आप सबी को एडवांस इद बारक तो फिलाल मैं आया हो था नीचे यहां कुछ बाई लग बैठे थे तो गुंतिश जून को इदल अजा की नमादा क की जाएगी तो उसके लिए अब कल से इंशालाइद की तयारें शुरू कर देंगे जो भी योगा प्रुफिस कुर्बानी के लिए जो भी जानवर वह भी लाना है तो फिलाल जाते हैं कजन के घर पर बहुत प्यास लगी हुई थी जाते हैं और पानी पीते हैं